Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की Pick A Card Reading है और आज हमारा टॉपिक है आपके पर्सन की फीलिंग्स इस वक्त आपके लिए क्या हैं, their feelings for you right now, जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं। सो, ये बिल्कुल Timeless Reading है, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। और रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, सबके लिए ये रीडिंग ओपन है। सो, शुरुआत में मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताएंगे, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच। आप सब लोगों ने मुझे जितना प्यार दिया है और सपोर्ट किया है, I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब हम शुरू करते हैं और आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर वन के लिए हमारे पास है सिक्स ऑफ कप्स। सो ये कार्ड्स मैंने सिलेक्शन के लिए रखे हैं, इनका रीडिंग से कोई ताल्लुक नहीं है। ऑप्शन नंबर टू है हमारे पास टेन ऑफ कप्स और ऑप्शन नंबर थ्री है हमारे पास ace of cups. So one, two and three और ऑप्शन नंबर वन है A to I, option number two है J to R, option number three S to Z. तीनों में जहाँ पर आपका या आपके पार्टनर का नेम इनिशियल आता है उसी में आपकी रीडिंग है। सो, आपने कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपको इनिशियल से चूज़ करने की आदत नहीं है, आप सिर्फ कार्ड्स से सिलेक्शन कर सकते हैं। ये मैंने उनके लिए रखे हैं जो ये रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें ये रख के दें, हमने इसी से सिलेक्शन करनी होती है। सो, आपने इसमें परेशान नहीं होना है। बाकी जैसे आपकी इंटुइशन आपको गाइड करती है वैसे सिलेक्शन कीजिए। तीनों के टाइम Stamps आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, स्किप करके आप इजीली अपनी रीडिंग पर पहुंच जाएंगे। सो, मैं स्टार्ट करूंगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि ए टू आई सेलेक्ट किया है सिक्स ऑफ कप्स के साथ, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए इस वक्त क्या हैं जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं। Theircurrentfeelings, theirfeelingsforyou right now जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं, unkicurrentfeelings, unkicurrentfeelings. स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा ग्रुप वन के लिए, उनके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या हैं, इस वक्त वो कैसा फील कर रहे हैं।
उनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं? उनकी करंट फीलिंग्स हमारे पास है द हर्मिट. उनकी करंट फीलिंग्स मेरे व्यूअर के लिए क्या हैं? स्पिरिट। हमारे पास आ गया है नाइट ऑफ कप्स। उनकी करंट फीलिंग्स स्पिरिट। हमारे पास है एट ऑफ वॉन्ड्स। उनकी करंट फीलिंग्स, उनकी करंट फीलिंग्स द चैरियट। उनकी current feelings, oh my God amazing. इसका ताल्लुक रीडिंग से नहीं था, बट आप ये देखें कि आपने सिलेक्शन की है सिक्स ऑफ कप्स की और सिक्स ऑफ कप्स आपकी रीडिंग में आ गया है। अमेजिंग। <clears throat> उनकी करंट फीलिंग्स हमारे पास एट ऑफ सोर्ड्स भी आ गया है। सो एट एट किसी के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। फिर हमारे पास जजमेंट आ गया है, wake up call, realisation, it's now और नेवर, ऐसी रियलाइजेशन, क्वीन ऑफ सोर्ड्स और एक एक्स्ट्रा कार्ड आपके लिए आया है और ये मुझे शफलिंग के दौरान भी नज़र आ रहा था, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। बॉटम पर हमारे पास है द वर्ल्ड, ये भी हम रख लेंगे। टावर मोमेंट आप लोगों के दरमियान पहले आ चुका है। सो आई फील कि जिन लोगों ने ग्रुप वन सेलेक्ट किया है, आप लोगों की सेपरेशन चल रही है, आप लोगों में कोई टावर मोमेंट आया, आप लोगों के दरमियान फाइट हो गई, ब्रेकअप हो गया, सेपरेशन सिचुएशन है, लॉन्ग डिस्टेंस है कुछ लोगों का और बाकियों का ऑब्वियसली एक इमोशनल डिस्टेंस है। आप लोग इमोशनली इस वक्त डिस्टेंस पर हैं, राइट? तो बाकी आई फील कि ये इंसान आपको इस वक्त बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, ये उनकी करंट फीलिंग्स हैं, their feelings right now. So इस वक्त हमारे पास यहाँ पर वर्गो है, लीब्रा है, एक्वेरियस है, पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो है, सैजिटेरियस है, ये स्टार साइंस हैं। सो इसमें से कोई आपका या उनका हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं। आपने ज़्यादा एनर्जी पे फोकस करना है, अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो, ये इंसान क्या फील कर रहे हैं इस वक्त? ऑब्वियसली ये इंसान बहुत लॉस्ट हैं, दे फील कि वो आपके बिना लॉस्ट हैं, मोटिवेशन नहीं है ज़िंदगी में, लाइट नहीं है, हैप्पीनेस नहीं है, एम्प्टीनेस है, डार्कनेस है। बट ऑल्सो आई फील कि ये जो सेपरेशन है ये उनके लिए बहुत ही ज़्यादा, आप कह लो कि उनकी स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट साबित हुई है। अगर ये सेपरेशन ना होती, ये टावर मोमेंट आप लोगों के दरमियान ना आता, तो ये इंसान ग्रो ना करते, ये इंसान स्पिरिचुअली ग्रो ना करते, उनकी ये अवेकनिंग ना होती, राइट? तो ऐसा लग रहा है कि वो ये भी सोच रहे हैं कि ये एक डार्क पीरियड तो है, बट यही पीरियड उनकी ज़िंदगी का एक ब्रेक थ्रू वाला पॉइंट है, जहाँ पर वो कुछ लर्न करेंगे, सीखेंगे, जहाँ पर फाइनली उनको ये रियलाइज़ हो रहा है कि ओके मेरे अंदर ये चीज़ है, या मेरे अंदर ये ट्रॉमा है, या मेरे अंदर ये एक चीज़ है जो मुझे ठीक करनी चाहिए, जिसकी वजह से मेरे रिलेशनशिप्स अफेक्ट हो रहे हैं। और ये चीज़ शुरू से है, पहले भी उनकी इसी चीज़ की वजह से उनके पास्ट रिलेशनशिप्स भी नाकाम हुए।
और उनको फाइनली ये चीज़ रियलाइज़ हो रही है कि मुझे ये ठीक करना है, इस चीज़ को मुझे ठीक करना है, फ़िक्स करना है ताकि ये मेरा रिलेशनशिप ख़राब ना हो और इसमें मुझे परमानेंट ब्रेकअप नहीं चाहिए, मैं इसी रिलेशनशिप को मुझे फ़िक्स करना है। क्योंकि अगर मैंने ये चीज़ फ़िक्स ना की तो फ्यूचर में भी मेरे जो रिलेशनशिप्स हैं वो इसी तरह से अफेक्ट होंगे। तो मेजर मेजर रियलाइजेशन का टाइम चल रहा है इस वक्त। आपके पर्सन को रियलाइजेशन हो रही है और इस वक्त अगर वो आपसे कनेक्ट नहीं कर रहे हैं तो आपने परेशान नहीं होना है, आपने सैड नहीं होना है, बल्कि ये अच्छी बात है कि अभी आप लोग अलग हैं ताकि ये इंसान कुछ लर्न कर लें और जब ये वापस आएंगे तो बेहतर इंसान बनकर आएंगे, उसी तरह से नहीं आएंगे जैसे पहले थे, जो भी वो पहले कर रहे थे, जो भी उनका एक पैटर्न था उस तरह से नहीं आएंगे। अब जब भी आएंगे बदल कर आपकी तरफ आएंगे, बिल्कुल उनके अंदर एक बड़ा ही चेंज आप देखेंगे, उनके बिहेवियर में एक चेंज देखेंगे, यानी आपको लगेगा कि ये ये एक डिफरेंट इंसान हैं जो अब आपकी ज़िंदगी में आए हैं। सो I really feel कि it was necessary कि आप दोनों का ब्रेकअप होता, आप दोनों एक दूसरे से दूर होते ताकि रियलाइजेशन होती और ये इंसान कुछ ना कुछ सीखते। सो I feel कि ये इंसान सीख रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं। ये इंसान आपसे अपोलोजाइज़ करना चाहते हैं अपने पास्ट बिहेवियर के लिए। अभी ऑब्वियसली स्टक हैं, अभी लर्न कर रहे हैं वो धीरे धीरे, बट I do feel कि एक नया साइकिल शुरू होगा और ये नया साइकिल बहुत खूबसूरत होगा। ये इंसान आपसे कांटेक्ट करेंगे, चीज़ें बेहतर होंगी, प्रोग्रेस करेंगी और थोड़े दिन लग सकते हैं इसमें। ये जो न्यू साइकिल आपका शुरू होने वाला है, अब जो नेक्स्ट न्यू मून आएगा हो सकता है तब ये नया साइकिल आप लोगों का शुरू हो जिसमें ये इंसान आपसे अपोलोजाइज़ करेंगे, चीज़ें बेहतर होंगी। और फिर आपके लिए ये मैसेज आ रहा है कि अब जब ये नया साइकिल शुरू होगा न्यू मून पर, जो नेक्स्ट न्यू मून आएगा, तब आपको हेल्दी बाउंड्रीज सेट करके चलना है लाइफ में। आपके लिए भी लेसन है इस कनेक्शन के थ्रू, वो भी ग्रो कर रहे हैं, उनके लिए भी लेसन्स हैं, और आपके लिए ये है कि आप भी बाउंड्रीज सेट करना सीखें, लाइफ में नो कहना सीखें। नो कहने से कोई बुरा इंसान नहीं होता, बाउंड्री सेट करने से कोई सेल्फिश या बुरा इंसान नहीं होता है। That's what you need to learn maybe, कि आप नो कहना सीखिए। इसका ये मतलब नहीं है कि आप किसी के काम ना आएँ या किसी की हेल्प ना करें, इसका सिंपली ये मतलब है कि पहले अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को रखें, पहले अपने आप को देखें, देखें क्या चीज़ आपके लिए एक्सेप्टेबल है, क्या चीज़ नहीं है। जो चीज़ें हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं होती हैं, हम दूसरों के लिए उनको खुश करने के लिए वो चीज़ें एक्सेप्ट कर लेते हैं, और ये होता है कि हमारी ज़िंदगियों में बाउंड्री की कमी है, हेल्दी बाउंड्री की कमी है। इसकी सिंपल एग्जाम्पल ये है। आई I hope कि मैंने आपको सही से एक्सप्लेन कर दिया है। तो ना कहने से कोई बुरा नहीं होता। सो, अब जो नया साइकिल शुरू होगा आपका उनके साथ, उसमें आपको हेल्दी बाउंड्रीज रख के चलना है। सो, With the world card ये एक न्यू एनर्जी एंटर हो रही है एंड I feel कि ये इंसान बेहतर होकर आपकी तरफ आएंगे। चीज़ें ऑफिशियल होती भी नज़र आ रही हैं, फैमिलीज़ इन्वॉल्व में भी होती हुई नज़र आ रही हैं, uh, कुछ ना कुछ ऐसा कि जो um, आपको बताएगा कि ये इंसान सीरियस हैं आपके बारे में और इस कनेक्शन के बारे में। So let's see what more. I also feel कि आपके पर्सन ने किसी से डिस्कस किया है इस कनेक्शन के बारे में, अपने किसी बहुत करीबी से, उनके सिबलिंग्स में से, या कोई बहुत उनके जो करीबी दोस्त हैं उनसे उन्होंने शेयर किया है। Let's see वो और क्या फील कर रहे हैं इस वक्त। इस वक्त उनकी feelings, spirit, their feelings right now. Wow, card अभी मैं आपको दिखाती हूँ। ओके, एक और कार्ड, ओके एक्स्ट्रा कार्ड भी आ गया, फाइनेंसेस एंड करियर। ये देखिए हमारे पास क्या कार्ड आया है, वेडिंग। सो मैंने आपको यही बोला कि अब जब वो आएंगे तो बहुत चेंज उनमें नज़र आएगा आपको, और शादी के लिए तैयार नज़र आ रहे हैं, यानी अपने आप आपको कन्विंस करके मतलब रेडी होकर आ रहे हैं। मे बी आप लोगों का ब्रेकअप इस बात पर हुआ कि वो शादी के लिए रेडी नहीं थे। This could be the one. Stay optimistic about your love life, playfulness and new love. कुछ लोगों की ज़िंदगी में लिटरली न्यू लव भी आ सकता है, बट इसका मतलब यह है कि ये कनेक्शन रिन्यू हो रहा है, ये न्यू लव लगेगा आपको, आपको लगेगा कि it's a new connection, ये इंसान बिल्कुल एक नए इंसान लगेंगे आपको और अच्छे लगेंगे आपको, आपको नज़र आएगा उनके अंदर चेंज, आपको लगेगा कि देयर इज़ समथिंग न्यू। और ये इंसान शादी की नीयत से आएंगे आपकी तरफ, मेल हो या फीमेल, उनको ये रियलाइजेशन हो गया कि you are the one. So आपके लिए भी ये मैसेज है कि stay positive, stay optimistic. To recapture romance, allow your inner youthful spirit of fun to shine. So maybe ये इंसान ऐसे थे कि मतलब जो भी उनका ट्रॉमा था, जिस भी चीज़ को वो अब हील करके आ रहे हैं आपकी तरफ, वो अपने आप को अलाउ नहीं करते थे कि वो एंजॉय करें इस ब्लिस को, इस खूबसूरत कनेक्शन को और आगे बढ़ें। अलाउ नहीं कर रहे थे, वो बहुत ही ज़्यादा डर डर कर कदम आगे बढ़ा रहे थे। बट अब वो पूरे ओपन होकर पूरे दिल के साथ इस कनेक्शन को परस्यू करने वाले हैं, जिस तरह वो पहले कभी ओपन नहीं हुए आपके साथ। सो I feel कि वो यही सोच रहे हैं, उनकी यही फीलिंग्स हैं इस वक्त, उनकी करंट फीलिंग्स हैं। वो आपके साथ सेटल होना चाहते हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं, ओपन होना चाहते हैं, फियर के साथ नहीं आना चाहते हैं, कन्फ्यूजन के साथ नहीं आना चाहते हैं।
So we have serendipity, wow, something very miraculous, कुछ बहुत खूबसूरत होने वाला है। आपका उनकी ज़िंदगी में आना भी was, was miraculous. We have worthiness, wow. So I feel के ये दिस इज़ समथिंग जो उन्होंने भी लर्न करना शुरू किया है और वो यही फील करते हैं कि मतलब आपने उन्हें ये फील करवाया कि वो वर्दी हैं, वो भी डिज़र्व करते हैं लव। सो उनकी सेल्फ़ इस्टीम में भी कहीं ना कहीं बहुत लो थी, उनके ट्रॉमा का हिस्सा हो सकता है ये भी कि उनकी सेल्फ़ इस्टीम बहुत ज़्यादा लो थी, जिस पर उन्होंने वर्क किया है या वो लर्न कर रहे हैं अब। और आपके लिए भी है ये मैसेज, अगर आपको कहीं ना कहीं ऐसा कुछ था कि मतलब आपको लगता था कि maybe you are not lovable, आप में कोई कमी, ऐसा नहीं है, यू आर एब्सोल्युटली वर्दी, इसका ये मतलब भी है। सो आप दोनों के लिए ये इक्वली बड़ा इंपॉर्टेंट है कार्ड वर्दीनेस का। सो आपने उनको फील करवाया कि बहुत वर्दी हैं वो, बहुत लवेबल हैं, एंड दे डू फील कि आप भी बहुत ज़्यादा वर्दी हैं और आप भी लवेबल हैं और आप भी उतना ही ज़्यादा प्यार डिज़र्व करते हैं। इसलिए वो अपने लिए भी और आपके लिए भी चेंज होना चाहते हैं। जब मैंने ये कहा तो 11:11 हो रहा था वीडियो में, ह्यूज कंफर्मेशन कि इंसान चेंज हो रहे हैं, एक नया पाथ ओपन अप हुआ है उनके लिए और आप पॉजिटिव रहें अपनी लव लाइफ को लेकर। सो आई फील कि ये इंसान इस वक्त सोच रहे हैं बड़ा सीरियसली आपके बारे में, दे आर मिसिंग यू, बहुत ज़्यादा आपको याद कर रहे हैं, मे बी आपकी पिक्चर्स को देख रहे हैं, um, आपकी बातें, आपकी स्माइल उन्हें याद आ रही है, हर बात, यानी कि कुछ आप में स्पेशल है, कुछ आप उनको हमेशा कहा करते थे, कुछ कोई आपका पेट वर्ड हो सकता है, कोई आपका एक ख़ास अंदाज़ है जो आप हमेशा करते हैं उस तरह से बात, वो चीज़ उनको बार बार याद आती है। There is something special about you, the way you talk, और कुछ आपके पेट वर्ड्स हैं जो आप ज़रूर कहते हैं हर बात के साथ। आ, कोई बड़ा स्वीट सी कोई चीज़ है आपके अंदर, वो बार बार उसके बारे में सोचते हैं। सो दे फील के आप उनके लिए इम्पॉर्टेंट हैं और आपके बिना उनकी लाइफ में वो आगे नहीं जाना चाहते हैं, आप ही के साथ ग्रो करना चाहते हैं। दे लव यू। सो अब हम आपके लिए दो सॉन्ग्स ले लेते हैं। ये दो सॉन्ग्स हम ले लेंगे आपके लिए, साथ आपके लिए येस एंड नो होगा और लेटर्स और नंबर्स। सो इसमें आपका नेम इनिशियल आपके पार्टनर का आ सकता है, किसी का पूरा नाम आ सकता है, life path number, house number, car number.
सो पहले हम इसको सेंटर में कर लेते हैं। ओके, सो अब हम शुरू करते हैं आपके येस एंड नो से। सो सॉन्ग देख लेते हैं, हमारे पास आया है मेरी ज़िंदगी के मालिक मेरे दिल पे हाथ रख दे। वेरी नाइस सॉन्ग। कभी अलविदा ना कहना, वेरी नाइस सॉन्ग। वो कभी आपसे दूर नहीं जाना चाहते ऑब्वियसली, सो कभी नहीं चाहते कि वो आपको गुड बाय बोलें। Very nice song. So yes, इसका मतलब ये है कि वो कभी आपसे अलविदा नहीं कहने वाले, वो आने वाले हैं आपके पास वापस और आप लोगों का कनेक्शन प्रोग्रेस करने वाला है। आप लोगों का साथ बहुत ज़्यादा है, विच आई रियली होप कि आपको उनका साथ मिले लॉन्ग टर्म, लाइफ टाइम, बहुत सारे लाइफ टाइम्स में आपको उनका साथ मिले। सो आई डू सी कि आप लोगों का एक लॉन्ग टर्म कनेक्शन है, चलेगा, पॉसिबिलिटी है। सो, यहाँ पर आपके पार्टनर का पूरा नाम आ सकता है, आपका आ सकता है, कोई वर्ड ऐसा आ सकता है जो आपसे रेजोनेट कर जाए, कोई आपकी सिचुएशन से रिलेटेड। आपका फ़ोन नंबर, उनका फ़ोन नंबर, फ़ोन नंबर के लास्ट थ्री डिजिट्स या शुरुआत के थ्री फोर डिजिट्स बन जाएं या पूरा नंबर बन जाए, ये भी हो सकता है। सो ये एक साइन होगा आपके लिए कि ये आप ही की रीडिंग थी। फाइव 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 एट एट, आपका आंसर यस आ गया है। C F E D M and J. So आपका आंसर आ गया है यस, देख लीजिए, यस इज़ योर आंसर। और ये थी आपकी रीडिंग। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि जे टू आर सेलेक्ट किया है टेन ऑफ कप्स के साथ, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन इस वक्त कैसा फील कर रहे हैं। Their feelings for you right now, their feelings right now. जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं, आपके पर्सन कैसा फील कर रहे हैं आपके लिए, उनकी क्या फीलिंग्स हैं right now, right now. Spirit हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा ग्रुप टू के लिए, उनके पर्सन की फीलिंग्स इस वक्त क्या हैं, उनकी फीलिंग्स इस वक्त क्या हैं स्पिरिट। ओ माय गॉड, मैंने अभी शफलिंग के दौरान ये कार्ड देखा था, two of cups, union. Union के बारे में सोच रहे हैं। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आखिरी दफ़ा जब आप लोग मिले थे या कोई ख़ास आप लोगों की मुलाकात थी, ओ, बहुत सारे कार्ड्स आ गए, ये हम नहीं लेंगे और ये हम रख लेंगे। आप लोगों के दरमियान हो सकता है कि कोई टावर मोमेंट आया, ऐसा लगता है कि कोई पास्ट में कोई स्पेशल आप लोगों की मुलाकात थी, यानी जब भी आप सोचते हैं उनके बारे में या वो आपके बारे में सोचते हैं तो वही मुलाकात, वही दिन उनको याद आ जाता है। कुछ स्पेशल आपने पहना हुआ था उस दिन, सो कुछ बहुत स्पेशल था जिसके बारे में वो बार बार सोचते रहते हैं, वही वही दिन उनको आज भी याद आ रहा है। सो डेफिनेटली I feel कि it's a breakup separation situation with the ten of swords. ऐसा लग रहा है कि चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं हमेशा के लिए and they are missing you and they are very sad. So आपके पर्सन बहुत ज़्यादा सैड नज़र आ रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, और ये इंसान मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपके साथ मीटिंग या आप उनको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। बेसिकली आप दोनों इस वक्त एक दूसरे को मैनिफेस्ट कर रहे हैं with the two of cups. इससे हमें ये पता चल रहा है कि it's a soulmate connection और आप दोनों एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। Let's see more unkicurrentfeelings. We have the emperor. unkicurrentfeelings, ये बहुत सारे आ गए हैं। unkicurrentfeelings spirit eight of swords. तो यहाँ पे एरीज बहुत स्ट्रॉन्ग है, एरीज है, स्कॉर्पियो है, जेमिनाई है, लीब्रा है, पाइसीज, कैंसर, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। बॉटम पर हमारे पास है किंग ऑफ वॉन्ड्स। सो ये इंसान आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशन, बहुत ज़्यादा प्यार फील करते हैं, but they are trying their best कि वो मूव ऑन करें इस कनेक्शन से। They are trying कि वो आपसे मूव ऑन कर जाएं। मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे पास्ट में बहुत ज़्यादा फाइट्स, बहुत ज़्यादा इरिटेशन, बहुत ज़्यादा बहस, बहुत ज़्यादा छोटी छोटी बातों पर आप लोगों के डिसएग्रीमेंट्स होना शुरू हो गए थे। आप लोग बहुत ज़्यादा फाइट्स आप लोगों की हो रही थी, यानी हर दूसरे दिन कोई ना कोई फ़ाइट, कोई ना कोई झगड़ा, और शायद वो ये सोच रहे हैं, आपने भी सोचा कि शायद ये कनेक्शन अब ख़त्म हो जाए तो बेहतर होगा, because इस कनेक्शन की गुडनेस ख़त्म हो चुकी है जो पहले थी। You feel कि इस कनेक्शन की गुडनेस ख़त्म हो चुकी है, अब इसमें वो गुडनेस, वो बात नहीं रही जो शुरुआत में थी। लेकिन अब जब कि आपको फ़ील हो रहा है, उनको फ़ील हो रहा है कि अब ब्रेकअप जो है वो सच में हो गया है, तो उन्हें तकलीफ़ हो रही है। वो आपसे मिलना चाहते हैं, वो आपसे बात करना चाहते हैं, वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, वो हर दिन सोच रहे हैं आपके बारे में, हर लम्हा सोच रहे हैं, आपकी याद आ रही है उन्हें, आपकी हर छोटी छोटी चीज़, आपकी बात उनको याद आ रही है।
और ये इंसान बहुत सोच रहे हैं आपके बारे में। They do try, they, they try कि वो आपको भूल जाएं, वो सोचते हैं कि मूव ऑन कर जाना चाहिए, बट उनसे हो नहीं पा रहा है। आप हैं उनके जहन में, वो बहुत सोचते हैं आपके बारे में। मुझे ये भी लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों का ब्रेकअप शायद इस वजह से हुआ कि वो ज़िम्मेदारी नहीं ले रहे थे। बेसिकली वो आपको कोई हिंट नहीं दे रहे थे, कोई क्लियर मैसेज या फिर नहीं दे रहे थे, आपको ये नहीं बता रहे थे कि वो आपसे शादी करना चाहते हैं या नहीं, शादी के बारे में, फ्यूचर के बारे में, सेटल डाउन होने के बारे में उनका क्या इरादा है, वो इस बारे में you know कि ये कनेक्शन आप कह लो लिम्बो में था या आपको उन्होंने लिम्बो में रखा हुआ था, क्लैरिटी नहीं दे रहे थे बेसिकली इस, इस पर आपको। ये भी हो सकता है कि इसी के ऊपर बार बार आपकी फ़ाइट होती होगी उनसे कि आप मुझसे शादी करोगे या नहीं करोगे, आपका क्या फ्यूचर के प्लान्स हैं, आपको सेटल डाउन ज़िंदगी में होना है या नहीं होना है, आपका क्या इरादा है, और इस पर वो आपको कोई क्लैरिटी नहीं देते होंगे, ज़िम्मेदारी नहीं ले रहे थे वो बेसिकली। और फिर इसीलिए आप भी फ्रस्ट्रेट हो गए और आपने कहा कि ऑब्वियसली अब अगर इस इंसान ने मेरे साथ फ्यूचर इसका है ही नहीं तो फिर मैं क्यों इसके साथ चलूँ, राइट, अपना टाइम मैं क्यों इसके ऊपर वेस्ट करूँ। तो फिर ब्रेकअप कर लिया, मूव ऑन करना चाह रहे हैं, अब आप कोशिश करते हैं मूव ऑन करने की। सो ये एक बड़ा ही चैलेंजिंग सा टाइम चल रहा है आपके लिए। बड़ा कमज़ोर भी होता है इस, इस टाइम में इंसान के। अगर सामने वाले की तरफ से कोई एक टेक्स्ट मैसेज आ जाए या एक कॉल आ जाए तो आप फिर उसी की तरफ के हो जाते हैं, आप सब कुछ भूल जाते हैं, आप एकदम से अपने इमोशंस में बह जाते हैं, वो सारा जो कनेक्शन है वो सारा रिकैप चल जाता है जहन में और एकदम से टूट जाता है इंसान, बिखर जाता है और कहता है कि चलो वापस चले जाते हैं कनेक्शन में। So it's a very challenging time जहाँ पर आप स्ट्रेट सोचना चाहते हैं बट आपसे स्ट्रेट आप सोच नहीं पा रहे हैं, कोशिश कर, कर रहे हैं आपके जो हार्ट ऑफ द मैटर है, जो रियलिटी है उसको आप माने, मान के एक्सेप्ट करके चलें ज़िंदगी में। आप इस वक्त कोशिश कर रहे हैं बट बड़ा चैलेंजिंग हो रहा है आपके लिए। एंड I feel कि आपके पर्सन के लिए भी इक्वली उतना ही चैलेंजिंग है जितना आपके लिए है, बिकॉज़ उन्होंने भी आपसे प्यार किया तो है और उनकी भी फीलिंग्स आपके लिए हैं, एंड स्टिल बहुत ज़्यादा आपको क्रेव कर रहे हैं, आपकी एनर्जी, आपके लिए बहुत प्यार है उनके दिल में, मतलब उनसे नहीं रहा जा रहा आपसे बात किए बिना, और उन्हें तकलीफ़ है कि उन्होंने आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दी है, उन्हें दुख है इस बात का। सो ये इंसान आपको स्टॉक भी कर रहे हैं इस वक्त, और ये भी हो सकता है कि आप भी कर रहे हैं, आप दोनों एक दूसरे को इस वक्त स्टॉक कर रहे हैं। आप में से कोई एक ऐसा है जो सोशल मीडिया पर बिल्कुल एक्टिव नहीं है, जिसको चाह कर भी कोई स्टॉक नहीं कर सकता है। आप में भी स्टेटस वगैरह लगाना ये चीज़ें आप नहीं करते हैं, और हो सकता है आपके पर्सन ये चीज़ करते रहते हैं और इस वक्त में भी वो आपको दिखाने के लिए कुछ स्टेटस वगैरह लगा रहे हैं कहीं पर।
व्हाट्सएप पर या कहीं और, तो मे बी वो चाह रहे हैं कि आपका कोई रिएक्शन निकलवाएं या आप कांटेक्ट कर लें उनके स्टेटस देखकर। तो इस तरह थोड़ा वो आपको मैनिपुलेट भी कर रहे हैं इस वक्त। तो आपने उनकी मैनिपुलेशन में नहीं आना है ऑब्वियसली। सो ये इंसान बेसिकली चाह रहे हैं कि आप आ जाएं उनके पास, उनको ना करना पड़े कुछ। लेट्स सी इस वक्त वो और क्या फील कर रहे हैं। सो, वो ख़ुद से इसलिए नहीं आ रहे बिकॉज़ फिर आपकी टर्म्स पर उनको चलना पड़ेगा, इसलिए वो चाह रहे हैं कि आप आ जाएं ताकि वो अपनी टर्म्स पर आपको चलाएं। मैनिपुलेट कर रहे हैं थोड़ा सा। बहुत सारे आ गए हैं, चले हम रख लेते हैं। ये देखिए सोलमेट, मैंने आपको बोला था कि ये सोलमेट कनेक्शन है, आप एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं। बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं। So we have playfulness, finances and career. So हो सकता है कि um, वो अपने करियर को लेके थोड़े से परेशान हैं या कोई चेंज आया है उनके करियर में, उन्होंने जॉब चेंज की है, कुछ ऐसा हो सकता है। और ये इंसान आपसे मिलना चाहते हैं। They love you very soon, flirt and trust. Okay, तो यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है कि ये इंसान लाइफ के फ़्लो के साथ जाना चाहते हैं। दे वांट कि आप उनसे क्वेश्चन ना करें फ्यूचर के बारे में और आप बस you just go with the flow वो चाह रहे हैं, ट्रस्ट करें आप उनके ऊपर, वो ये चाह रहे हैं। चीज़ों को लाइट रखना चाहते हैं, फ्यूचर के बारे में सोचना नहीं चाहते हैं। वही बात कि वो फिर से you know आपके साथ ये ये रिश्ता बनाना चाहते हैं, लेकिन आपको क्लैरिटी फिर भी नहीं दे दे रहे हैं कि शादी करेंगे या नहीं, और चीज़ों को प्लेफुल लाइट रखना चाहते हैं, राइट। तो ये इंसान आई फील के शादी के लिए रेडी नहीं है। शादी करना चाहते हैं वो, बिकॉज़ आई डू फील कि यहाँ पे म्यूचुअल लव, म्यूचुअल कनेक्शन है और आप दोनों चाहते हैं, म्यूचुअली दोनों चाहते हैं शादी करना, बट ये इंसान रेडी नहीं है फॉर व्हाट एवर रीज़न। ये इंसान अभी रेडी नहीं है शादी के लिए, या वो सोच नहीं रहे हैं, या फिर उनका कोई और गोल है फाइनेंशियल जिसकी वजह से वो अभी रेडी नहीं है। सो दे वांट कि आप उन पर ट्रस्ट करें। वो ये सोच रहे हैं कि काश वो मुझ पर ट्रस्ट करे, जो वक्त है उसको जिए मेरे साथ और शादी कर लेंगे जब वक्त आएगा। इस तरह की बातें शायद वो करते हैं। एंड ऑब्वियसली ये एक्सेप्टेबल नहीं है जब तक कि वो क्लैरिटी नहीं दे रहे हैं या कुछ भी। बाकी it's totally up to you कि आप किस तरह से चलना चाहते हैं। Obviously it's totally up to you, but let's see और क्या सोच रहे हैं इंसान। हम तो उनकी करंट फीलिंग्स देख रहे हैं। द सेक्रेड वुमेन, ओके, सो दे नो कि आप ये एक वाइज इंसान हैं, आप एक स्पिरिचुअल इंसान हैं, आप आपके साथ उनको मेस नहीं करना चाहिए बेसिकली, या किसी ना किसी हद तक उन्होंने मेस किया है। Connection, so there is a strong connection, soulmate connection, love, प्यार किया है उन्होंने आपसे, दे डू लव यू। कुछ बड़े स्पेसिफिक मैसेजेस आ रहे हैं। अबंडेंस, उन्होंने आपके साथ बहुत ज़्यादा लव एक्सपीरियंस किया है, आपने भी किया है, बट पेन भी बहुत एक्सपीरियंस की है। The sacred woman, you are someone के जिसने कभी अपने दिल को किसी के लिए इस तरह ओपन नहीं किया। <clears throat> यू आर समवन जिसने पहली बार किसी को बहुत चाहा है, जिसने पहली बार किसी को अपने बहुत ही करीब आने दिया है। स्पेसिफिक मैसेज है, ये सबके लिए नहीं है। सो आई फील कि इस बात का गिल्ट आपके पर्सन को है कि उन्होंने गलत किया है आपके साथ, और आपको तो बहुत ही ज़्यादा पछतावा है कि क्यों आपने उनको इतनी स्पेस दी, अपने इतने करीब क्यों किया, उन्होंने आपको इतना हर्ट किया है। सो, वो सोच रहे हैं कि आप एक स्पिरिचुअल और बहुत ही प्योर सोल हैं और उन्होंने गलत किया है आपके साथ, और अभी भी वो आपको शादी के बारे में क्लियरली नहीं बता रहे हैं, अभी भी उनको टाइम चाहिए है, which is totally unfair. I feel you are very spiritual. Um, आपके पर्सन ने आपको हर्ट किया है बिग टाइम। लेट्स सी, आपके लिए दो सॉन्ग्स लेते हैं। सो ये इंसान सोच रहे हैं इस वक्त आपके बारे में। दे एब्सोल्युटली नो कि आप जैसा कोई इंसान कभी उनकी ज़िंदगी में नहीं आ सकता है। दे एब्सोल्युटली फियर कि उन्हें इस चीज़ का कारमा मिलेगा जो उन्होंने आपके साथ किया है, और दे नो एग्जैक्टली उन्होंने आपके साथ क्या किया। आपको कुछ भी उनको कहने की, रियलाइज़ करवाने की ज़रूरत नहीं है। They do love you though, जैसा कि मैंने कहा, बट अनफॉर्चुनेटली उन्होंने आपको हर्ट भी किया है। सो, यही सारी बातें वो इस वक्त सोच रहे हैं, सोच रहे हैं आपके बारे में वो। सो, अब शुरू करते हैं आपके येस एंड नो से। सॉन्ग्स देख लेते हैं। मेरी ज़िंदगी में अजनबी का इंतज़ार है। मे बी अब आप सोच रहे हैं कि आप को कोई न्यू पर्सन चाहिए। बाजीगर ओ बाजीगर, तू है बड़ा जादूगर। ओके, ये द मैजिशियन की एनर्जी भी है हमारे पास। Wow, this is interesting. So आपको ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने कोई स्पेल कर दिया आपके ऊपर, जादू कर दिया है कि आप उनके स्पेल में से निकल ही नहीं पा रहे हैं और एकदम जैसे कंट्रोल कर लिया उन्होंने आपके माइंड को, आपके दिल को, और आप कैसे इतना ज़्यादा किसी के लिए क्रेज़ी आप कभी भी नहीं हुए, या आप कैसे इतना बदल सकते हैं किसी के लिए, ऐसा आपको फीलिंग आती होगी।
तो आपको ऐसा लगता है कि ये इंसान आपको धोखा देकर चले गए हैं। Six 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 eight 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 U five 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 A nine nine. So basically I feel कि ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा डिफरेंट हैं। आस्क ए फ्रेंड आपका आंसर आ गया है। जेड के, ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा डिफरेंट हैं और आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं, वो उतने स्पिरिचुअल नहीं हैं। Q nine R L V Z E D D V S V three three Z. So ask a friend को हम कंसिडर करते हैं कि अपनी इंटुइशन को फॉलो करें। Y seven H and H. So ये हैं आपके लेटर्स और नंबर्स और आपका आंसर आया है ask a friend, follow your intuition, trust your intuition. So ये थी आपकी रीडिंग। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि एस टू जेड सेलेक्ट किया है एस ऑफ कप्स के साथ, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की फीलिंग्स इस वक्त आपके लिए क्या हैं और इस कनेक्शन के लिए वो क्या फील कर रहे हैं, उनकी feelings, their feelings for you right now, their feelings for you right now, their feelings for you right now. Spirit हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा ग्रुप थ्री के लिए, उनके पर्सन इस वक्त कैसा फील कर रहे हैं, right now, their feelings, उनकी फीलिंग्स इस वक्त। We have nine <clears throat> of wands, इस वक्त उनकी फीलिंग्स, इस वक्त उनकी फीलिंग्स। Ten of pentacles, okay, शायद उनको ऐसा लगता है कि आपकी शादी हो रही है कहीं और, या आप उनसे अब शादी नहीं करना चाहते हैं, या आपको उनसे नफ़रत है, ऐसा फील हो रहा है उन्हें। आप अभी भी उनके लिए विश फुलफिलमेंट हैं। दे रियली फील कि आप उन्हें कंप्लीट करते हैं और इस वक्त वो बिल्कुल इनकम्प्लीट हैं। ओ my God, seriously, group one के साथ भी यही चीज़ हुई है।
हो सकता है आप ग्रुप वन और थ्री दोनों देखना चाहते थे। अमेजिंग, ये ग्रुप वन के साथ भी चीज़ हुई है। सो एक फ्रेश न्यू स्टार्ट चाहते हैं इंसान आपके साथ, और शायद आप भी। लेट्स सी, बट इस वक्त शायद आप उनसे नाराज़ हैं, आप उनसे बात नहीं कर रहे हैं। The hanged man, the hermit, yes, आप उनसे बात नहीं कर रहे हैं, स्टक है आप लोगों की सिचुएशन। आप दोनों ने एक दूसरे से ब्रेकअप कर लिया है, बट ब्रेकअप किया नहीं है बेसिकली। आप दोनों को दिल में पता है कि ये रिश्ता ख़त्म नहीं हुआ है, इंटुइटिवली आप दोनों जानते हैं ये बात। Queen of Pentacles, Two of Swords, Death, Eight of Cups. Sometimes बहुत रियल लगता है ये ब्रेकअप, फिर समटाइम्स आप सोचते हैं कि नहीं, वो भी ये सोचते हैं कि नहीं चीज़ें ठीक हो जाएंगी टाइम के साथ, थोड़ा टाइम देंगे इस सिचुएशन को तो ठीक हो जाएगी। समटाइम्स बहुत रियल लगता है और बहुत तकलीफ़ दे है और बहुत मुश्किल है, बहुत चैलेंजिंग है एक दूसरे से दूर रहना। सो दे रियली फील कि आपके बिना ज़िंदगी बिल्कुल एम्प्टी है, कुछ नहीं है ज़िंदगी में, बिल्कुल बेकार है, खाली है, कोई रंग नहीं है, कुछ भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा, कोई चीज़ खुशी नहीं दे रही, पैसा मतलब कुछ भी उन्हें खुशी नहीं दे रहा है क्योंकि आप नहीं हैं उनके पास। और शायद ये चीज़ उनको पहले नहीं महसूस हो रही थी, जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, दिन गुजर रहे हैं, उनको एहसास होना शुरू हो गया कि बहुत डिफ़िकल्ट हो रहा है आपके बिना हर दिन। यहाँ पे वर्गो बहुत स्ट्रॉन्ग है, Capricorn, Taurus, Libra, Pisces, Cancer, Scorpio, Gemini, ये स्टार साइंस यहाँ बहुत स्ट्रांगली हैं। इसमें से कोई आपका या उनका हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं है। आपने ज़्यादा एनर्जी पे फोकस करना है, अगर एनर्जी मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। तो ये इंसान, they really see you as a family. I I really feel कि उन्होंने कभी भी ये नहीं सोचा कि आप उनसे अलग हैं या आप उनकी फैमिली नहीं हैं। दे रियली फील कि you are family, you are their family, they love you. उन्होंने हमेशा ये सोचा है कि आप उनके अपने हैं, सबसे करीब हैं उनके, आपकी कदर करते हैं, आपसे बहुत प्यार करते हैं, बट शायद शो नहीं करवा पाए कभी। ये इंसान बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं इस वक्त आपके बारे में, और शायद आप भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं उन्हें। ये इंसान बहुत लॉस्ट है आपका बिहेवियर देखकर। आई फील कि आपने उन्हें बहुत नर्चर किया, मतलब आपने एक्सट्रीम पे पहुंचा दिया, मतलब रेडार को भी तोड़ दिया आपने। आपने जो एक एक लेवल सेट कर दिया ना, लेवल ऑफ लव जो आपने उन्हें दे दिया, बहुत हाई है, बहुत हाई आपने सेट कर दिया, स्केल को बहुत ऊपर ले गए आप। उनकी एक्सपेक्टेशंस, उनकी हर चीज़ मतलब बहुत हाई पे चला गया।
And now you are not talking to them. I feel कि अब आपके बिहेवियर में ये चेंज वो देख रहे हैं, ये चीज़ उनके लिए बहुत डिस्टर्बिंग है कि आप बिल्कुल चेंज हो गए हैं अब। एंड ऑब्वियसली उन्होंने आपको इतना हर्ट किया, उन्होंने आपको मजबूर किया कि आप इस तरह के हो जाएं, कोल्ड हो जाएं उनके साथ। तो चीज़ें इतनी पीक पर चली गई, आप प्यार के लेवल को इतनी आगे ले गए और अब एकदम से आपने जब रोक लिया और आप अब नहीं दे रहे उन्हें प्यार, तो उन्हें बड़ा फील हो रहा है। मतलब वो कह रहे हैं क्या ये यही वही इंसान है जिसने मुझे इतना प्यार दिया था, मेरी गलती है मैंने उसके साथ ऐसा किया। ऐसा नहीं है कि वो आपसे गिला इस तरह कर रहे हों दिल ही दिल में, वो ये कह रहे हैं कि मेरी गलती है कि मैंने उसको इस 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 लेवल तक मैं उसको ले गया या ले गई कि वो मेरे साथ कोल्ड हो जाए। उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा आपका ये बिहेवियर, क्योंकि उन्होंने हमेशा आपको चेज़ करते देखा है, प्यार करते देखा है। ये वाला जो आपका रूप है ये उन्होंने कभी नहीं देखा। <clears throat> सो अब देख रहे हैं वो हैरान हैं और आपके साथ और ज़्यादा कनेक्ट करने का उनका दिल कर रहा है। They really want to be with you but they don't know how, because उनको डर भी है आपसे रिजेक्शन का। अब वो बहुत डर रहे हैं कि आप उन्हें रिजेक्ट कर देंगे, आप उनकी बात नहीं सुनेंगे, आप उन्हें ब्लॉक कर देंगे, पता नहीं क्या होगा। वो फीलिंग कितनी बैड होगी जब आप उन्हें रिजेक्ट करेंगे, यानी क्लियरली अगर आप उनसे ही कहेंगे कि मुझे तुम्हारे साथ अब नहीं रहना है, just go and just let me go, तो वो ये चीज़ें, ये अल्फाज नहीं सुनना चाहते हैं। I really feel कि इंसान बहुत लॉस्ट हैं। मतलब उनकी ज़िंदगी में एक बहुत, आप कह लो कि डिफ़िकल्ट फेज़ है, जहाँ पर वो अपने सारे फियर्स के साथ फेस टू फेस हैं, अपने डीमंस कह लो कि डीमंस से ज़्यादा फियर्स कहूँगी, फियर्स के साथ फेस टू फेस हैं। वो वाला फेज़ है उनकी लाइफ का कि अब वो देख रहे हैं चीज़ों को क्लियरली, अपने फियर्स को, एंड बड़ा मुश्किल है ये उनके लिए। नंबर नाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, नाइन नाइन एंड नाइन। और आप कह लो कि ये ग्रोथ का नंबर है बेसिकली, नाइन आइसोलेशन का नंबर भी है, और नाइन जो है ये एक इंडिकेशन है एक कह लो कि साइकिल के एंड होने का, ग्रोथ का, स्पिरिचुअल ग्रोथ का। तो I do feel के ग्रुप वन से ग्रुप थ्री थोड़ा थोड़ा मिलता है, आप ज़रूर चेक कीजिएगा ग्रुप वन भी, मैं आपको सजेस्ट करूँगी, बाकी आपकी मर्ज़ी है, बट I would say कि आप देख लीजिएगा, उसमें भी कुछ मैसेजेस आपके लिए हो सकते हैं। सो I feel कि ये इंसान कुछ ना कुछ लर्न कर रहे हैं अब इस सारी सिचुएशन से, रियलाइजेशन हो रही है उन्हें, और वो चलना चाहते हैं आपके साथ, अभी भी एक नया स्टार्ट चाहते हैं ये इंसान। एंड I feel के they just don't know how.
बट मुझे ऐसा लगता है कि वो करेंगे आपको परस्यू। <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, मुझे लगता है कि ये इंसान आपसे कनेक्ट करेंगे। लेट्स सी और क्या फील कर रहे हैं ये इंसान इस वक्त। Their feelings right now, their feelings right now, spare their feelings right now. दो कार्ड्स, तीसरा कार्ड, मैंने इस कार्ड को इग्नोर किया फिर भी ये कार्ड आ गया, आप देखें। Pay attention to the red flags. So there are some red flags. Chemistry. So ये तो फीलिंग्स हम आपके पर्सन की देख रहे हैं। फॉरगिविंग एंड लर्निंग, वो इंसान आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं और उनको बहुत डर है कि शायद आपको उनसे अब प्यार नहीं रहा है, और यही रेड फ्लैग है आपके पर्सन के लिए। और उनको लग रहा है, वो ये सोच रहे हैं कि आप शायद मूव ऑन कर जाएंगे, आप बहुत स्ट्रांग हैं। वो ये फील कर रहे हैं कि आप उनसे कहीं ज़्यादा स्ट्रांग हैं। उन्होंने कभी भी नहीं सोचा था कि आप इतने स्ट्रांग इंसान होंगे। मतलब वो कभी सोच नहीं सकते थे कि जिस इंसान जो मुझे इतना नर्चर कर रहा है, जो मुझे इतना चेज़ करता है, वो कभी इस तरह बदल जाएगा। तो एक तरह से एक शॉक की सी स्टेट में है आपके पर्सन, और उनको डर लग रहा है इस वक्त कि कहीं उसने वाकई मूव ऑन तो नहीं कर लिया, और अगर कर लिया है तो फिर ये भी पॉसिबिलिटी है कि उसकी ज़िंदगी में कोई और आ जाए और वो बिल्कुल मूव ऑन कर जाए, और अगर इस ये सब कुछ हो उससे पहले मुझे एफर्ट करनी होगी उसके लिए। तो एक अर्जेंसी फ़ील हो रही है उन्हें कि मुझे कुछ ना कुछ करना होगा। वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं और वो आपसे मे बी लिटरली मुझे ऐसा लगता है कि वो आपसे ही कहेंगे प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, प्लीज़ टेक मी बैक। एक सॉन्ग याद आ गया है मुझे इसके ऊपर, इंग्लिश सॉन्ग है, save your tears for another day. ज़रूर सुनिएगा, ये बहुत अच्छा सॉन्ग है, वीकेंड का एंड आरियाना ग्रांडे का है, बहुत अच्छा सॉन्ग है। उसमें आपके लिए कोई मैसेज हो सकता है। Save your tears for another day, such a lovely song. मुझे ऐसा लगता है कि जैसे वो आपसे लिटरली लाइक वो आपसे कहेंगे प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, डोंट लीव मी, मैं एफर्ट करूँगा, मैं एफर्ट करूँगी, प्लीज़ प्लीज़ मत जाओ। दो कार्ड्स आ गए हैं, ये देखिए। Connection, so there is a strong connection, strong strong connection. Worthiness number thirty five. सिर्फ आपने उन्हें प्यार दिया है, किसी ने इतना वर्दी उन्हें फील नहीं करवाया कभी। And then the divine feminine. So obviously इस वक्त आप एक डिवाइन फेमिनिन एनर्जी में हैं, आप चेज नहीं कर रहे हैं, आप मैग्नेटिक हैं, आपको अपने ऊपर एतबार है। You know that you are worthy, you know your worth, you are sitting in your power. इसीलिए ये इंसान बहुत ज़्यादा आपकी तरफ खिंच रहे हैं, इसीलिए उनको रियलाइजेशन हो रही है कि उन्होंने आपके साथ गलत किया, बिकॉज आप कोई एफर्ट नहीं कर रहे हैं अब। You are in your feminine energy.
अगर आप नहीं हैं तो आप हों अपनी फेमिनिन एनर्जी में। So you are this divine feminine. आप जैसा खूबसूरत इंसान उन्होंने कभी नहीं देखा, जितना प्यार उन्होंने आपसे किया कभी किसी से नहीं किया। सो दे रियली फील कि आप में कोई कमी नहीं है और आप बहुत स्पिरिचुअल भी हैं, मतलब बहुत ज़बरदस्त, मतलब कोई कमी नहीं है आप में। I don't know मैं इस एनर्जी को कैसे एक्सप्लेन करूं, बट मतलब आप इस मॉडर्न वर्ल्ड में आप एक बेस्ट एग्जाम्पल हैं कि आप हर चीज़ को बैलेंस करके चल रहे हैं, स्पिरिचुअलिटी को, अपनी डेली टास्क्स को, हर चीज़ को, you know. तो आप एक बहुत अच्छी एग्जाम्पल हैं और लोगों के लिए इस मॉडर्न वर्ल्ड में। आप अपनी वैल्यूज़ से भी कनेक्टेड हैं, मतलब आप एक बहुत बैलेंस्ड अंदाज में ज़िंदगी को लेकर चल रहे हैं। 11:44 हो रहा था वीडियो में जब मैंने ये कहा, साइन हो सकता है आपके लिए। अम, ये इंसान आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं definitely I feel, and they feel कि जितना आपने उन्हें प्यार दिया अब कोई भी नहीं देगा। ऑब्वियसली मैंने आपको बोला ना, रडार तोड़ दिया आपने, लेवल बहुत अप ले गए आप, कोई भी नहीं कर सकता। वर्दी फील करवाया, गुड फील करवाया, हमेशा आपने उनके बुरा वक्त में साथ दिया, खुशी में उनकी खुशी को और ज़्यादा बढ़ाया, हमेशा you are always there for them हर तरह से। But now now you have changed. So आपके पर्सन के लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है ये सारा बिहेवियर देखना, उसको हज़म करना, आप यूँ कह लें। एंड I feel कि इट वॉज नेसेसरी, ये इंपॉर्टेंट था ऐसा होना, ऐसा करना आपका, ताकि इंसान ग्रो करें, ताकि इंसान लर्न करें। सो ये बेसिकली एक तरह से आपके पर्सन की अवेकनिंग है, spiritual awakening with the hermit. और ये इंसान पहले से बेहतर होकर सामने आएंगे, एफर्ट करेंगे। बेसिकली उनको रियलाइजेशन ये हो रही है कि अब मुझे एफर्ट करनी है with the magician. The magician एक कॉन्फिडेंट एनर्जी है और मैजिशियन के पास हर टूल है और मैजिशियन एक मैनिफेस्टर है। मैजिशियन कुछ भी क्रिएट कर सकता है बिकॉज उसको पता है मेरे हाथ में पावर है and I can you know manifest, और जो भी मैं जिस भी चीज़ पर अपना माइंड लगाऊं वो चीज़ मैं हासिल कर सकता हूँ, क्रिएट कर सकता हूँ। तो I really feel कि आपके पर्सन एक बहुत लो सेल्फ इस्टीम वाली जगह से निकल कर अब एक बहुत ही कॉन्फिडेंट जगह पर आने वाले हैं, and it's all because of you, क्योंकि आपने उनको ये ब्रेकअप दिया, ये चैलेंज दिया है। एंड I feel कि अब वो इस चैलेंज को एक्सेप्ट करेंगे in a very positive way और बेहतर इंसान बन के आपके सामने आएंगे। And I really really hope कि ऐसा ही हो। सो, अब हम आपके लिए दो सॉन्ग्स निकालने लगे हैं।
येस एंड नो होगा आपके लिए और लेटर्स और नंबर्स होंगे। अपना क्वेश्चन आप अपने जहन में रख लीजिए। लेटर्स एंड नंबर्स, आपका पूरा नाम आ सकता है, आपके पार्टनर का आ सकता है, life path number, house number, car number, phone number किसी का बन सकता है। सो शुरू करते हैं येस एंड नो से। Four two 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 Q. So songs तो हमने देखे ही नहीं। पहला सॉन्ग है माही वे मोहब्बतां सच्चियां ने। हम्म, बड़ा अच्छा सॉन्ग है ये। एंड then दिल दे दिया, दिल दे दिया है जां तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम। Very nice song. I really feel कि आपके पर्सन बहुत हार्ट ब्रोकन है और जैसे वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि मेरा प्यार तुम्हारे लिए हमेशा से ट्रू था, मे बी मेरा हमारा नसीब नहीं मिल रहा था, डेस्टिनी नहीं है, मे बी हमारा टाइम ख़राब चल रहा है, कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। बट जैसे वो आपको यकीन दिलाना चाहते हैं कि वो आपसे प्यार करते थे, उन्हें रियलाइजेशन हो गई है अपनी गलती की, आइंदा वो ऐसा नहीं करेंगे, उन्हें एहसास हो गया है कि आप कितने इंपॉर्टेंट हैं उनके लिए। बहुत ज़्यादा लाइट ले रहे थे चीज़ों को, लेकिन अब उनको रियलाइजेशन हो गई है। ब-, बहुत अच्छे सॉन्ग्स हैं, सुन लीजिएगा, हो सकता है इसमें आपके लिए कोई एक्स्ट्रा मैसेज हो। ट्राई अगेन आ गया है, let's try again. T B C Z I E T P number six V K C X and F. So ask a friend आ गया है आंसर, जो कि हम कंसिडर करते हैं ट्रस्ट योर इंटुइशन। और ये हैं आपके लेटर्स और नंबर्स, देख लीजिए आपसे कैसे मैच करते हैं। और ये थी आपकी रीडिंग। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मेरी आप सबके लिए ढेर सारी दुआ है, आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.